हे गाइच वेलकाम वेक टो माई नीव ब्लोग कैसे आप सब आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में तो दोस्तों अभी हम आए हुए हम लोग का सोचाले बन रहा है सोचाले का गढ़्धा त्यार हो चुका है दोस्तों और यहां पर तीन सेट में है एक जहां प पार होएंगे अभी तकी सबीड चलते हैं तो इधर से नीचे से पार होते हैं दोस्तों पूरा पाणी पटवन कर दी है यहां पर और दिवार भी बहुंसे मजबुत हो रहा है क्योंकि हम लोग पानी अच्छे से पटवन कर रहे हैं और इधर साइड एक और है यानि तीन से दिशने बनता है मिस्तरी लोग इस तरह से बना दिये हैं और यहां पर पूरा पानी है है और देख सकते हैं कि साइड से छोटा से इधर पार होने के लिए यह बहुत ही अच्छा बनाता है मिस्त्री लोग और अब यह में स्यूठी से निचे आये हुए है जो निचे उतरने में भी बहुत ही डर लग रहा था और पानी में दोस्तों प्रगंदा पानी हो गया है तो इसको अभी पानी को डिलने रहने देना है यहाँ पर ताकि निचे का जो ढलाई हुआ है यह भी बहुत मजबूत रहे और अच्छे बने तो दोस्तों अभी बालु का भी जहां से बालु मिलता है वहाँ अभी बंद हो गया है याणि जारकर्ण सरकार जो हैं मंद सोरैन है वह अभी बंद करात ही हैं पताने तो जैसे बालू वहां पर मिलेगा उसके बाद हम लोग का मतलब यह इसका ढलाई होगा उसके बाद बनेगा भी टाइम लग रहा है और उपर का जितना भी मिल्द आंकन होगा उसको भी ढलाई करेंगे साथ में साथ में तो गाइच यहां से बहुत ही दिक्कत है चोटा सा जबना मतलब ऐसी वाला फील हो रहा है पर ठंडा ठंडा लग रहा है बहुत ही मजा रहा है तो चलिए चलते हैं उपर की और उपर साप लोग को दिखाते हैं कितना गढ़्धा है दोस्तों लगभग 11 फूट है निचे से उपर तक में 11 फूट गढ़्धा है लोग बोलते हैं नोला जो भी आते हैं देखने के लिए बोलता है वह उत्ती गढ़्धा है तुम लोगों का तो साईध मतलब गणा जादा ही हो गया तो कोई बात ने अब बन ही गया सब्सक्राइब है इताजा अब दोस्तों के लिए अबे दोंद कि तो है एक तो बात प्राम गेसम होने के लिए तो अब दॉछ और यह हम लोग का घर जो पलस्तर भी नहीं हो रहा अभी बालू उलू भी नहीं मिल रहा है जिसके वह जैसे पलस्तर भी नहीं हो पा रहा है और इधर पीछे सड़ खेत है जहाँ पर हम लोग खेती हुईती करते हैं तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा तो लाइक कोमेंट सेयर और सब्सक्राइब नहीं कियें तो सब्सक्राइब कर दीजेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर